मेरे प्यारे भायों और बेहनों आप सभी लगों को नमस्ते नमस्करम। मैं हूँ पिंटु महकुल, मैं एक सांत आत्मा हूँ, मैं आप सभी लगों के सुप्चिनताख हूँ। आज हमारा सहर में पार्क धमन के दौरान हमारी मुलाकात कूछ तितलियां से हुई। इसी कारण से आज का बिशय तितलियात्र है। तितलियां परिवर्तन की उदाहरण है। इस्वर की रचना प्रत्येक प्रानिक का महत्व रखती है। तितलियां इस्वर की महंतम क्रिपा को दसाती है। तितलियां एक फुल से दुसरे फुल का और बढ़ती हैं और फुलों से दोस्ती करती हैं। तितलियां जिवन को फुलों की तरह कोमल और पवित्र बनाने की कला सिखती हैं। हम सभी को अपने जिवन को पवित्र और कोमल बनाना है। हमें तितलियों की तरह संतुष्ट, सुध्ध और सांते रहने की कला सिखनी होगी। भगवान की कृपा इस धर्ती पर लगात और हो रही है। हम तालाब में सुर्या के प्रकास का अध्भूत प्रतिविम देखते हैं। और इस सथ्य को अनुभव करते हैं। प्रकास के बिना हम कुछ भी देख नहीं सकते। प्रकास इस्वर की क्रीपा है। उन्होंने इसे सुर्या के मैध्यम से हम पर बरसाए है। तितली की इवन यात्रा अत्यनत रहस्यमा है। यह हमें समझना होगा। भाई और बेहनों चित्र देखते हुए आप सब कुछ समझ जाएंगे। प्रकृति की अनहादी गुणों को पहँचान पाएंगे। आप सबी लोगों को भीडियो को अंत तक देखने के लिए बिनम्र निवेदन है। भीडियो अभी भी जारी है। कृप्या भीडियो को अंत तक देखते रहिए। भगवान की कृप्या आप सबी पर हमेशा बरस्ती रहती है। कर दो कर दो लुछ भूख साथ वेडियों को धार्या पूर्वग देखने के लिए आप शाभी को तहदिल से सुक्रियां